नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। Rpsc के द्वारा संस्कृत विभाग स्कूल लेक्चरर परीक्षा हुई थी जो राजनीति विज्ञान की 14 दिसंबर 2020 को, उसका ये पेपर है जिसके हम क्वेश्चन और आंसर आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। अंतिम आंसर Rpsc के द्वारा जब जारी किए जाएंगे वो ही मान्य होंगे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। हमारा ये छोटा सा प्रयास है आप सभी के लिए। यदि आपको पसंद आता है तो लाइक का बटन प्रेस किए बिना मत जाइएगा और इसे शेयर भी कर दीजिएगा। पहला प्रश्न क्या पूछा गया था राजनीति विज्ञान के पेपर 14 दिसंबर 2020 संस्कृत विभाग Rpsc के द्वारा। देखिए पहला प्रश्न है आपका, सूचना प्रदान करने हेतु प्रयुक्त किए जाने वाले संप्रेषण कौशलों का सही संयोजन या सही युग्म हमें यहाँ पे चुनना है। सूचना प्रदान करने के लिए पूछा गया है तो राइट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों बोलना और लिखना। आपके पेपर में ये ऑप्शन अलग जगह पर हो सकते हैं, इसलिए आप केवल ऑप्शन पे ध्यान दें। बोलना और लिखना ये इसका राइट आंसर है, ठीक है, स्पीकिंग एंड राइटिंग। प्रश्न नंबर दो, निम्नांकित में से किसने मार्गेंथो के शक्ति राजनीति के छह सिद्धांतों का नारीवादी विकल्प प्रस्तुत किया था? तो नारीवादी जो विकल्प प्रस्तुत किया मार्गेंथो के शक्ति के जो छह राजनीतिक सिद्धांत थे वो यहाँ पे राइट आंसर है जे ए टिकनर, ठीक है। प्रश्न नंबर तीन, निम्नांकित विचारकों में से किसने अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संदर्भ में अराजकता की संस्कृति का विचार प्रस्तुत किया? अराजकता की संस्कृति का विचार अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जिसने प्रस्तुत किया वो है अलेक्जेंडर वेंट। प्रश्न नंबर चार, संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण रूपेण एवं सामंजस्यपूर्ण कार्य करते रहना ही मानसिक स्वास्थ्य है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई? तो यह परिभाषा दी गई दोस्तों हेडफील्ड के द्वारा। प्रश्न नंबर पाँच, यहाँ पे जो मनोविज्ञान के प्रश्न थे हमने लगातार जो पेपर सोल्व कर रहे हैं मनोविज्ञान के प्रश्नों को भी हम इसमें ले रहे हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति एवं संवेगों के गलत युग्म को चुनना है, गलत युग्म इसमें चुनना है, ठीक है। तो गलत युग्म इसमें है दोस्तों युयुत्सा, जो युद्ध करने की इच्छा होती है, ठीक है, ये इसमें गलत है, बाकी ऊपर के तीनों सही हैं। प्रश्न नंबर छः, पुरुष या महिला सेक्स हार्मोन का उत्पादन किस अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा नियंत्रित किया जाता है? पुरुष व महिला का जो सेक्स हार्मोन है उसका जो उत्पादन होता है वो जिस अंतःस्रावी ग्रंथि द्वारा नियंत्रित किया जाता है दोस्तों, वो यहाँ पे है पोष ग्रंथि, जिसे इंग्लिश में है पिट्यूटरी ग्लैंड। ओके, प्रश्न नंबर सेवन, मेयर वेस मेयर एवं सालोवे के अनुसार कौन सा क्षेत्र संवेगात्मक बुद्धि का नहीं है? तो यहाँ पर भावनाओं को दमित करना आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ, अग्रिम संगठक प्रतिमान का आधार है। अग्रिम संगठक प्रतिमान का आधार है, वो हमें इसमें चूज करना है, तो इसमें आएगा शाब्दिक अधिगम। प्रश्न नंबर नौ, शिक्षण प्रतिमान में केंद्र बिंदु संदर्भित है। शिक्षण प्रतिमान में केंद्र बिंदु संदर्भित है प्रतिमान के उद्देश्यों से, प्रतिमान के उद्देश्य से। ठीक है, तो दोस्तों यदि वीडियो नोट आपको ठीक लग रहा है हमारा प्रयास, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए आगे बढ़ने से पहले। प्रश्न नंबर दस आपके सामने है, इसमें पूछा गया है कक्षा संप्रेषण जब होता है तो कक्षा संप्रेषण में निम्नलिखित में से किस एक को टाला जाना चाहिए? ठीक है, इसको अवॉइड करना चाहिए। इसमें कौन सा ऑप्शन है? तो पूर्वाग्रह, पूर्वाग्रह इसको अवॉइड करना चाहिए। प्रश्न नंबर ग्यारह, एक शिक्षक को कक्षा में क्या नहीं करना चाहिए? एक शिक्षक को कक्षा में क्या नहीं करना चाहिए? चयनित विद्यार्थियों से प्रश्न पूछना, ये काम उसको नहीं करना चाहिए। मतलब जो सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनसे ही केवल आंसर पूछे, ये काम नहीं करना चाहिए। ठीक है, प्रश्न नंबर बारह, ट्रांसपेरेंसीज और स्लाइड्स किसके उदाहरण है? ट्रांसपेरेंसीज और स्लाइड्स ये उदाहरण किसके हैं? यह है दोस्तों सॉफ्टवेयर के, जिसे हम कोमल उपागम भी कहते हैं। ओके, सॉफ्टवेयर। प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन इसमें से कौन सा है? तो असत्य है दोस्तों परिपक्वता द्वारा व्यवहार में परिवर्तन अधिगम होता है, ये असत्य है। प्रश्न नंबर चौदह, एडगर डेल के अनुभव शंकु के अनुसार शिक्षक द्वारा कक्षा में दिखाए गए प्रयोग को देखकर किशोर विद्यार्थी किस प्रकार के अनुभव प्राप्त करेंगे? ठीक है, तो यहाँ पर जो अनुभव प्राप्त करेंगे वो वास्तविक प्रत्यक्ष अनुभव आंसर हो जाएगा, क्योंकि प्रयोग को देखकर किशोर विद्यार्थी अनुभव प्राप्त करेंगे तो वास्तविक प्रत्यक्ष अनुभव। ठीक है, तो रियल डायरेक्ट एक्सपीरियंस। प्रश्न नंबर पंद्रह, किशोरों के भीतर दमित संवेगों को बाहर अभिव्यक्त करने की विधि जो कहलाती है वो है दोस्तों यहाँ पे सावेंगिक विरेचन, सावेंगिक विरेचन। प्रश्न नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन सी किशोरावस्था की विशेषता नहीं है? किशोरावस्था की विशेषता नहीं है, प्रश्न को ध्यान से देखना है। तो किशोरावस्था की जो विशेषता नहीं है दोस्तों वो है आपका संवेगात्मक नियंत्रण, क्योंकि ये तो किशोरावस्था में बिल्कुल भी नहीं होता, तो संवेगात्मक नियंत्रण। प्रश्न नंबर 17, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण अधिगम का एक सामान्य सिद्धांत नहीं है? शिक्षण अधिगम का एक सामान्य सिद्धांत नहीं है, वो हमें यहाँ पे टिक करना है। तो निष्क्रियता का सिद्धांत, निष्क्रियता का सिद्धांत मतलब इनएक्टिवनेस तो शिक्षण अधिगम का सिद्धांत हो ही नहीं सकता। प्रश्न नंबर 18, एक कालानुक्रमिक क्रम में विषय वस्तु को पढ़ाने के लिए हेतु किस प्रकार के चार्ट का उपयोग किया जाना चाहिए? ये विभिन्न प्रकार के चार्ट के नाम दे रखे हैं। तो कालानुक्रमिक को हमें पढ़ाना है तो हम किस प्रकार के चार्ट का प्रयोग करेंगे? तो यहाँ पे आएगा दोस्तों आपका समय चार्ट, या फिर इंग्लिश में जिसे हम टाइम चार्ट कह देते हैं, ठीक है, टाइम चार्ट। चलिए प्रश्न नंबर 19, शिक्षण अधिगम हेतु एडगर डेल के अनुभव शंकु में सबसे निम्नतम अनुभव कौन सा है? सबसे निम्नतम अनुभव एडगर डेल के अनुभव शंकु में, तो वो है दोस्तों आपका मौखिक प्रतीक, मौखिक प्रतीक, वर्बल सिंबल्स। प्रश्न नंबर 20, जीन पियाजे का नैतिक विकास सिद्धांत किस आयाम के से निकटतम संबंधित है? निकटतम संबंधित है। तो जीन पियाजे का तो आपने जब ये नाम आया होगा उसी के साथ अटैच हो गया होगा संज्ञानात्मक, संज्ञानात्मक। प्रश्न नंबर 21, स्व पहचान की कमी एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत की किस अवस्था से जुड़ी हुई है? स्व पहचान की कमी, तो पहचान बनाम भूमिका संभ्रांति इसमें राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर 22, विज्ञान प्रच्छा प्रतिमान के प्रवर्तक कौन थे? तो जोसेफ जे सकवाब आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर 23, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांतानुसार कौन सी उन्मुखता किशोरावस्था से संबंधित है? किशोरावस्था से संबंधित है तो सामाजिक अनुबंध, सामाजिक अनुबंध।
प्रश्न नंबर 24, निम्नलिखित में से कौन सा सहकारी अधिगम का तत्व नहीं है? सहकारी अधिगम का कौन सा इसमें से तत्व नहीं है? ठीक है, कोऑपरेटिव जो लर्निंग होती है उसका कौन सा तत्व नहीं है? तो यहाँ पे आंसर आएगा बड़े समूह का निर्माण। प्रश्न नंबर 25, निम्न में से कौन सी शिक्षण विधि संरचनावाद के सिद्धांतों पर आधारित नहीं है? तो यहाँ पे आएगा व्याख्यान विधि संरचनात्मक सिद्धांतों पर आधारित नहीं है, बल्कि मस्तिष्क, मस्तिष्क उद्वेलन, परियोजना और प्रयोग विधि तो संरचनावाद के सिद्धांत पर ही आधारित होती है। प्रश्न नंबर 26, सांवेगिक बुद्धि से तात्पर्य है। सांवेगिक बुद्धि से क्या तात्पर्य है? तो ऑप्शन आएगा इनमें से सभी, मतलब अपने स्वयं के संवेगों को पहचानना, समझना, अपने संवेगों को प्र-, प्रबंधित करना और दूसरों के संवेगों को पहचानना, समझना और प्रबंधित भी करना। प्रश्न नंबर 27, अनुदेशन प्रणाली में शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम एवं अनुदेशन सामग्री संबंधित है। किससे संबंधित है ये? तो ये है दोस्तों आपके इनपुट या अदा से। ओके, इनपुट से संबंधित है शिक्षक, शिक्षार्थी, पाठ्यक्रम एवं अनुदेशन सामग्री इनपुट से संबंधित है। प्रश्न नंबर 28, सूचना प्रक्रिया प्रतिमान अधिक संबंधित है किससे? सूचना प्रक्रिया प्रतिमान अधिक संबंधित है तो ये है दोस्तों आपके बौद्धिक विकास से। ठीक है, बौद्धिक विकास से संबंधित है। प्रश्न नंबर 29, सामाजिकरण या सामाजिक विकास वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा जैविक व्यक्ति को मानवीय व्यक्ति में परिवर्तित किया जाता है। सामाजिक विकास की यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई? तो यह परिभाषा है आपके फ्रीमैन की। किसकी परिभाषा है? फ्रीमैन की। प्रश्न नंबर 30, शिक्षण पारस्परिक प्रभाव का एक रूप है जिसका उद्देश्य किसी अन्य व्यक्ति की व्यवहार क्षमता को बदलना है। तो ये परिभाषा किसकी है? ये आपकी गेज महोदय की परिभाषा है। प्रश्न नंबर 31, जब किसी कार्य का प्रभाव संतोषजनक होता है तब वह अधिगमकर्ता द्वारा सीख लिया जाता है। सीखने का यह नियम किसके द्वारा दिया गया? तो सीखने का यह नियम किसके द्वारा दिया गया? ये दिया गया दोस्तों थॉर्नडाइक।
अधिगम प्रश्न नंबर बत्तीस देखिए, अधिगम अनुभवों तथा प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन है, ये परिभाषा किसकी है? ये है गेट्स एवं अन्य। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे आपके मनोविज्ञान के जितने प्रश्न थे इस वीडियो नोट में वो यहाँ पे पूरे होते हैं। अब फिर से हम राजनीति विज्ञान को कंटिन्यू करते हैं। मैक्स वेबर राजनीति को मानता है। मैक्स वेबर राजनीति को क्या मानता है? एक वोकेशन मानता है, पेशा मानता है। ओके, प्रश्न नंबर थर्टी फोर, ये प्रश्न थोड़ा बड़ा है, इसमें ये पूछा गया था कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे जो सही सुमेलित नहीं है दोस्तों वो order and history Hannah Arendt, ये सही सुमेलित नहीं है, बाकी के सही हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर पैंतीस, पैंतीस में देखिए, निम्नांकित में से कौन सा कौन से विचारक विचारधारा का अंत विचार के समर्थक हैं? विचारधारा के अंत के विचार के समर्थक हैं। तो डैनियल बेल और सैमुअल मार्टिन लिपसेट, यानी ऑप्शन नंबर इस पे ए और सी हो जाएगा, ए और सी। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर छत्तीस पे चलिए, थर्टी सिक्स। प्रश्न नंबर थर्टी सिक्स, आपको प्रश्न आज काफ़ी बड़े बड़े दिखाई दे रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी मेरे हिसाब से। निम्नांकित में से कौन सा विचारक स्वतंत्रता को एक सामूहिक लक्ष्य के रूप में मानता है? तो ये हो गया आपका रूसो, सामूहिक लक्ष्य के रूप में रूसो। प्रश्न नंबर थर्टी सेवन, निम्नांकित में से कौन सा विचारक यह मानता है कि प्रत्येक सुसंगत राजनीतिक सिद्धांत का एक ही सर्वोच्च मूल्य है, यह मूल्य समानता है? तो ये आपका आंसर हो जाएगा इसमें डार्वोकिन। ठीक है, प्रश्न नंबर थर्टी एट, निम्नांकित में से किस विचारक ने राजनीति में बढ़ते हुए गूढ़ ज्ञानवाद के प्रभाव की आलोचना की है? ये है आपका एरिक वोगेलिन, एरिक वोगेलिन। प्रश्न नंबर थर्टी नाइन, निम्नांकित विचारकों में कौन वियना सर्किल से संबंधित नहीं है? वियना सर्किल से संबंधित नहीं है, तो इसमें आपका आएगा प्लामेंटोज। प्रश्न नंबर फोर्टी, मेरे लिए वास्तविक मुक्ति भय से मुक्ति है। भय से मुक्त हुए बिना आप गरिमापूर्ण मानवीय जीवन नहीं जी सकते। ये कथन किसका है दोस्तों? ये कथन है आंग सान सू की का। ठीक है, प्रश्न नंबर इकतालीस देखिए, निम्नांकित में से कौन सा सिद्धांत जॉन रॉल्स द्वारा प्रतिपादित न्याय की अवधारणा से संबद्ध नहीं है? जॉन रॉल्स की जो न्याय का सिद्धांत था उसमें इनमें ऑप्शंस में से कौन सा संबंधित नहीं है वो हमें बताना है। तो न्यायपूर्ण हस्तांतरण का सिद्धांत ये इससे संबंधित नहीं है। फोर्टी टू, टी एच मार्शल की किताब सिटीजन एंड सोशल क्लास पुस्तक किस वर्ष में लिखी गई थी? तो ये 1950 में, citizen and social class T H Marshall. प्रश्न नंबर 43 देखिए, 43 में सही विकल्प का चयन करना है। तो 1935 का जो अधिनियम था, भारत शासन अधिनियम 1935, उसके बारे में सही विकल्प कौन सा है? तो इसमें इस अधिनियम में 14 भाग थे, तो केवल एक यहाँ पे सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 44 देखिए क्या कहता है, भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में उल्लेखित संघ यूनियन शब्द कहाँ से लिया गया है? तो यह है ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिकन एक्ट 1867 से, 1867 से ये लिया गया है। भारत के संविधान में अनुच्छेद एक में उल्लेखित संघ यूनियन शब्द ब्रिटेन नॉर्थ अमेरिकन एक्ट 1867। पैंतालीसवां देखिए, 1935 के भारत शासन अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत संघ का नाम the the federation of India Bharat Sangh कर दिया गया था? ठीक है, ये संघ का नाम भारत संघ द फेडरेशन ऑफ इंडिया कर दिया गया था। तो ये है आपका 1935 का अधिनियम की धारा 5 के अंतर्गत। प्रश्न नंबर 46, भारत की संविधान सभा की किस बैठक में स्थायी सभापति का निर्वाचन किया गया था? तो यहाँ पर देखिए आंसर हो जाएगा आपका दूसरी बैठक में। प्रथम बैठक में अस्थायी, दूसरी बैठक में स्थायी। अगर आप अभी तक बने हुए हैं तो बता दीजिएगा स्थायी सभापति कौन चुना गया था, किसका निर्वाचन किया गया था। 47, 47 भारत की संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 में सबसे अधिक संख्या में कौन से प्रांत के सदस्य उपस्थित थे? तो ये आंसर हो जाएगा आपका मद्रास से। 48 भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन क के उपबंधों के तहत प्रयुक्त परिरक्षण शब्द किससे संबंधित है? तो ये परिरक्षण जो ये है सामसिक संस, सामसिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के परिरक्षण से संबंधित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो। प्रश्न नंबर 49, तो यहाँ पर मिलान प्रश्न है, एक तरफ अनुच्छेद है, एक तरफ उपबंध दिए हुए हैं। तो मैं आपको यहाँ पे राइट आंसर बता देता हूँ। तो ये है आपका दो तीन चार एक, दो तीन चार एक, इस प्रकार से ये जुड़े हुए हैं। ठीक है, प्रश्न नंबर पचास, क्योंकि हम इसमें पेपर पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, हम केवल आपको आंसर बता रहे हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाता है। प्रश्न नंबर पचास, भारत के संविधान के निम्नांकित में से कौन से अनुच्छेद उद्देशिका में प्रयुक्त शब्द समाजवादी के लक्ष्यों से संबंधित है? समाजवादी के लक्ष्यों से अड़तीस, उनचालीस, छियालीस तीनों ही संबंधित है, तीनों ही सही यहाँ पे हो जाते हैं। ठीक है, पचास क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं आपके। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्यावन पे, वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा, नहीं किया है तो कर दीजिए। निम्नांकित में से भारत का कौन सा प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते समय राज्य विधानसभा का सदस्य था? तो ये आपके ऑप्शन है, आंसर है एच डी देवगौड़ा। प्रश्न नंबर बावन देखिए, भारत के संविधान के अनुच्छेद पंद्रह में निम्नांकित में से शब्दों का सही मूल क्रम, सही क्रम क्या है? तो यहाँ पे आएगा धर्म, मूलवंश, जाति और लिंग। ठीक है, तिरपन में देखिए, निम्नांकित में से भारत के संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के ग में कौन सा शब्द उल्लेखित नहीं है? तो राष्ट्रीय आंदोलन उल्लेखित नहीं है। प्रश्न नंबर चौवन, संसद के दोनों सदनों के बीच गतिरोध के मामले में राष्ट्रपति को दोनों सदनों के बीच गतिरोध के समाधान के लिए कदम उठाने का उपबंध किस प्रकार का है? तो ये है समर्थकारी। ठीक है, प्रश्न नंबर पचपन, पचपन देखिए, निम्नांकित में से कौन लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक की एक प्रति राज्यसभा को भेजते समय पृष्ठांकित करता है? तो यहाँ पे जो भाषा है उसको राजनीति विज्ञान में समझना बहुत जरूरी होता है। तो यहाँ पे लोकसभा अध्यक्ष आएगा। ठीक है, प्रश्न नंबर छप्पन, राज्यसभा की शक्तियों के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? राज्यसभा की जो शक्तियाँ हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पे कौन सा कथन सही है? यह सदन को राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार दे सकती है, उपराष्ट्रपति को हटाने का केवल राज्यसभा में प्रस्ताव लाया जा सकता है, यह धन विधेयकों में संशोधन प्रस्तावित करती है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन ए बी सी। प्रश्न नंबर छप्पन, प्रश्न नंबर सत्तावन, भारत के तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान। भारत के तदर्थ एडॉक जो जज होते हैं उनकी नियुक्ति का जो प्रावधान है वो कहाँ पर है? किसी भी राज्य के उच्च न्यायालय में, तो केवल दो।
प्रश्न नंबर अट्ठावन, निम्नांकित में से कौन सा जिला राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य स्थान प्रिंसिपल सीट के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता? तो ये है आपका झालावाड़। कौन सा है? झालावाड़। ये प्रिंसिपल सीट की जो अधिकार क्षेत्र है उससे बाहर आता है। प्रश्न नंबर 59 देखिए, निम्नांकित में से किस वर्ष में राजस्थान में राज्यपाल राहत कोष का गठन किया गया था? ये 1973। क्वेश्चन नंबर 60 देखिए, भारत राजस्थान के निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में कौन भारत की संविधान सभा का सदस्य नहीं रहा? जो संविधान सभा का सदस्य नहीं था वो है टीकाराम पालीवाल। क्वेश्चन नंबर 61, जहां प्रश्न उठता है कि राजस्थान विधानसभा का अध्यक्ष दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता से ग्रस्त हो गया है या नहीं, तो वह प्रश्न अंतिम विनिश्चय के लिए निर्देशित किया जाएगा। किसे? सदन में ऐसे सदस्य के विनिश्चय के लिए निर्देशित किया जाएगा जिसे वह सदन के लिए निमित्त निर्वाचित करे। प्रश्न नंबर 62, ये क्या हुआ दोस्तों, क्षमा चाहूंगा, इस प्रश्न को ऐसे ही देखना पड़ेगा। निम्नांकित में से किस किन संघराज्य क्षेत्रों में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था है? त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था यहाँ पर हम बात करें तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह और चंडीगढ़ में है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह और चंडीगढ़ में है, केवल ए और बी। प्रश्न नंबर 63 देखिए, राजस्थान की प्रथम विधानसभा के गठन के पश्चात निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में से किसका कार्यकाल सबसे कम रहा? किसका कार्यकाल सबसे कम रहा? तो यहाँ पर आपका आएगा टीकाराम पालीवाल। टीकाराम पालीवाल निर्वाचित मुख्यमंत्री के बारे में पूछा जा रहा है। प्रश्न नंबर 64 देखिए, वार्ड समितियों के गठन के लिए नगर पालिका की न्यूनतम जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? तो तीन लाख, तीन लाख, ठीक है। प्रश्न नंबर 65, निम्नांकित में से किस अनुच्छेद का संबंध भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची से है? ग्यारहवीं अनुसूची से है तो दो सौ तैंतालीस छः, दो सौ तैंतालीस छः इसमें आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस पेज के लिए थोड़ी सी एक आपको असहज महसूस हुआ होगा, लेकिन आंसर्स मैंने बता दिए हैं। क्वेश्चन नंबर छियासठ, किसने भारत की दलीय प्रणाली को एक दलीय प्रभावी व्यवस्था कहा? एक दलीय प्रभावी व्यवस्था किसने कहा भारत की दलीय प्रणाली को? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है आपका Morris Jones, W H Morris Jones.
प्रश्न नंबर सड़सठ, party politics in India the development of a multi party system नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मायर, मायरन वीनर। ऐसे प्रश्न भी है जिनका आंसर आपको डायरेक्ट गूगल करके भी मिल जाएगा, वरना ये सारे प्रश्न ऐसे हैं आपको बहुत सारी किताबों में ढूंढने पड़ेंगे। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद नगरपालिकाओं की संरचना से संबंधित है? तो ये है आपका 243 द. उनहत्तर, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जिला योजना समिति के गठन का उल्लेख करता है? तो 243 य घ, 243 य घ। सत्तर, निम्नांकित में से किसने भारतीय दलीय व्यवस्था को प्रभावी दलीय व्यवस्था कहा? प्रभावी दलीय व्यवस्था किसने कहा? ये कहा जियोवनी सर्टोरी ने, जियोवनी सर्टोरी ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, निम्नांकित में से कौन सा युग्म शीत युद्ध के संदर्भ में सही नहीं है? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ये सही नहीं है, डोमिनिकन रिपब्लिक के अमेरिकी हस्तक्षेप 1968 ये सही नहीं है, बाकी ये तीनों क्या है, सही हैं। प्रश्न नंबर 72, निम्नांकित विद्वानों में से किसने भारतीय लोकतंत्र को साहचर्य विहीन लोकतंत्र कहा? साहचर्य विहीन लोकतंत्र मतलब डेमोक्रेसी विदाउट एसोसिएशन, ये कहा प्रदीप के छिब्बर, प्रदीप के छिब्बर। यह उद्देशिका उत्कृष्ट गद्य काव्य है, नहीं यह परिपूर्णता की तस्वीर है। ये कथन किसका है दोस्तों? यह है पंडित ठाकुरदास भार्गव का, पंडित ठाकुरदास भार्गव का। प्रश्न नंबर 74, निम्नांकित में से किस काल को शस्त्र सज्जित शांति काल कहा जाता है? तो बिल्कुल सरल है, शीत युद्ध, जहां पर हथियार तने हुए थे लेकिन लड़ाई हुई नहीं, शांति बनी रही। संयुक्त राष्ट्र पीस बिल्डिंग कमीशन की स्थापना किस वर्ष हुई? संयुक्त राष्ट्र पीस बिल्डिंग की जो स्थापना हुई वो किस वर्ष हुई, ये हमें यहाँ पे बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 75 में आपका आंसर है दोस्तों 2005 में। 76, the cold war how the global energy trade slipped from America's grasp नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मारिन कटुसा, मारिन कटुसा। प्रश्न नंबर 77, निम्नांकित में से किसने दृढ़तापूर्वक यह तर्क दिया कि संयुक्त राज्य अमेरिका की निवारक नीति केवल तब प्रभावी हो सकती है जब आश्वस्त विनाश करने के लिए वास्तविक क्षमता के साथ खतरनाक परमाणु प्रतिशोध को पूरा करने की वास्तविक इच्छा हो? तो ये है आपका रॉबर्ट मैकनमारा, रॉबर्ट मैकनमारा। प्रश्न नंबर 78, संयुक्त राष्ट्र द्वारा शांति के लिए एकता का प्रस्ताव कब लाया गया? 1950 में।
शांति के लिए एकता का प्रस्ताव 1950। ठीक है, प्रश्न नंबर उन्यासी देखिए, 79, SAARC convention suppression of terrorism act कब लागू हुआ? तो ये हुआ दोस्तों 1993, 1993। प्रश्न नंबर 80, आसियान के संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा कथन यहाँ पर सही है? ये बताना है हम, हमें कौन सा कथन सही है। तो इसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को ही Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand इसके संस्थापक हैं, तो यही इसमें राइट है। ठीक है, तो केवल बी और सी। प्रश्न नंबर 81 देखिए, निम्नांकित में से क्वेश्चन नंबर 80 को मैं दोबारा बता रहा हूं। ठीक है, आसियान के लिए देखिए इसमें, तो इसमें वर्तमान में सदस्य देशों की संख्या 10 है, दो इसमें ऑब्जर्वर हैं, तो सदस्य संख्या, सदस्य देशों की संख्या कितनी हुई? 10 हुई। 8 अगस्त 1967 को इसकी स्थापना हुई और इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड इसके संस्थापक सदस्य हैं। तो इसमें जो राइट आंसर है दोस्तों वो आपका हो जाएगा ए बी सी। ठीक है, ए बी सी। प्रश्न नंबर 81 पे चलिए, निम्नांकित में से किस देश ने गुटनिरपेक्ष आंदोलन दक्षिण दक्षिण तकनीक सहयोग केंद्र non align movement centre for south south technical cooperation के विचार को प्रस्तावित किया था? तो ये किसने किया था दोस्तों? ये किया था इंडोनेशिया। इंडोनेशिया, ओके। चलिए प्रश्न नंबर 82 पे चलते हैं, 82। भारत और भूटान के मध्य औपचारिक राजनयिक संबंधों की स्थापना की स्वर्ण जयंती किस वर्ष मनाई गई थी? तो ये मनाई गई थी 2018। Making India great the promise of a reluctant global power नामक पुस्तक लेखक या लेखिका कौन है? तो अपर्णा पांडे। प्रश्न नंबर 84 देखिए, आमतौर पर हमारी नीति ताकत की राजनीति से अपने को अलग रखने और महाशक्तियों के एक खेमे के विरुद्ध दूसरे खेमे में शामिल न होने की है। भारत की विदेश नीति के बारे में ये कथन किसका है? तो ये है आपके जवाहरलाल नेहरू का। गुटनिरपेक्ष जो वाली नीति थी, है ना। 85, भारत ने फरवरी 2020 में किस पड़ोसी देश की राष्ट्रीय पहचान पत्र परियोजना को आधार आधारित तकनीक सहायता देने सहायता की पेशकश की थी? तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा म्यांमार।
प्रश्न नंबर 86 देखिए, राजनीति सिद्धांत न तो न्यूनतावादी है, न ही व्यवहारवादी और न ही कट्टरवादी विचारधारा। यह मानव समाज अस्तित्व में सही क्रम के सिद्धांतों का आलोचनात्मक अध्ययन है। ये कथन किसका है? ये है आपके दांते जर्मिनो का। प्रश्न नंबर 87 देखिए, वर्ष 2015 में भारत ने किस देश के साथ सीमा व्यापार के लिए लिपुलेख दर्रा खोलने का समझौता किया था? तो ये है आपका चीन, चाइना। प्रश्न नंबर 88, भारत के सीमा सड़क संगठन ने किस देश में 220 किलोमीटर लंबे जरांज डेलराम सड़क परियोजना को पूर्ण किया? तो ये है आपका अफगानिस्तान। प्रश्न नंबर 89, आधुनिक इतिहासवादी राजनीतिक लेखन के संदर्भ में डेविड ईस्टन द्वारा वर्णित निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये सही है मूल्यवादी सेबाइन, ये सही नहीं है। प्रश्न नंबर 90 देखिए, निम्नांकित में से किस दृष्टिकोण का यह मूल्य विचार है कि विचारक और लेखक अपने समय के उत्पाद होते हैं? अपने समय के उत्पाद होते हैं, ये किस उसका उल्लेख है? तो ये है संदर्भीय। ठीक है। प्रश्न नंबर 91, यहाँ पे बहुसंस्कृतिवाद के प्रकार और संबंधित विद्वान जो हैं उनको आपस में क्या करना है? मिलाना है, उनको आपस में मिलाना है। तो इसमें राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ 4 1 2 3। ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। प्रश्न नंबर 92, समुदायवादी दृष्टिकोण के मुख्य प्रवर्तकों में कौन शामिल नहीं है? जो शामिल नहीं है वो है रॉबर्ट डेहल शामिल नहीं है। प्रश्न नंबर 93, युद्ध राज्य का निर्माण करता है तथा राज्य युद्ध करते हैं, ये कथन है चार्ल्स टीली का। प्रश्न नंबर 94, राज्य का उपकारी प्रतिमान किसके साथ जुड़ा हुआ है? राज्य का उपकारी प्रतिमान रॉल्फ मिलीबैंड के साथ जुड़ा हुआ है। प्रश्न नंबर 95, निम्नांकित में से किसने यह कहा कि ऐसी कोई गतिविधि नहीं जो राज्य हमेशा निष्पादित करे तथा ऐसी कोई गतिविधि भी नहीं जिसका राज्य ने निष्पादन नहीं किया हो? तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा एक कन्फ्यूज़न है, लेकिन इसमें जो मेरे आ, मेरे जो मैंने जितने किताबों में इसका आंसर देखने की कोशिश की उसमें मुझे गार्नर लगा, क्योंकि यहाँ पर राज्य यहाँ पर जो राज्य की इच्छा प्रतीत हो रही है कि ऐसी कोई गतिविधि नहीं राज्य निष्पादित करे, मतलब उसकी मर्जी है, और ऐसी कोई गतिविधि भी नहीं जिसका राज्य ने निष्पादन नहीं किया हो, तो वो सभी में काम भी करता रहता है। तो मैकाइवर ने द मॉडर्न स्टेट में राज्य के कार्यों के बारे में काफ़ी वर्णन किया कि राज्य को ये करना चाहिए, राज्य को ये नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पे गार्नर और बाकी आंसर पता चलेगा। 96 निम्नांकित में से किस विचारक ने राज्य को परिभाषित करते हुए इसे राजनीतिक समाज एवं नागरिक समाज का योग कहा? ये किसने कहा? ये एंटोनियो ग्रामशी ने कहा, एंटोनियो ग्रामशी। ठीक है, प्रश्न नंबर 97 देखिए, निम्नांकित में से किस विचारक ने सत्ता की आलोचना करते हुए यह कहा कि किसी भी प्रकार का कोई प्राकृतिक छोर नहीं और इस इसलिए कोई न्याय या न्यायपूर्ण सत्ता नहीं है? तो फ्रेडरिक नीत्शे इसका राइट आंसर है। निम्नांकित में से किसने राज्य विहीन राज्य का सिद्धांत प्रस्तुत किया? तो यह है आपका D Melosi. 99 sovereignty organised hypocrisy नामक पुस्तक ये किसकी है? ये है आपकी स्टीफन डी क्रेस्नर की। 100 निम्नांकित विचारकों में से कौन समाजवादी बहुलवाद विचार से संबद्ध है? समाजवादी बहुलवाद से है पाउलंटाज, पाउलंटाज। प्रश्न नंबर 101 निम्नांकित में से किसका यह मानना है कि अमेरिकी व्यवस्था शक्तियों के पृथक्करण में से एक नहीं बल्कि यह सत्ता साझा करने वाले पृथक प्राधिकारियों की एक व्यवस्था है? यह रिचर्ड नाइस नाइस्ट। ठीक है। 102 निम्नांकित में से किसने संकट की प्रवृत्तियों की पहचान करने का दावा किया जिन्हें नियंत्रित करना उदार लोकतंत्रों की क्षमता से परे है? यह है जुर्गन हैबरमास। ब्रूस गिली द्वारा लिखित पुस्तक the right to rule how states win and lose legitimacy में इसने वैधता के कौन से उप प्रकार बताए हैं? तो यहाँ पे बताए हैं कानून सम्मत, औचित्य और सहमति। 104 निम्नांकित में से किस देश के कार्यपालक राष्ट्रपति के लिए दो टोपी पहनने की संज्ञा नहीं दी जा सकती? तो ये है आपका जर्मनी। 105 निम्नांकित विद्वानों में से कौन सा विद्वान यह स्वीकार करता है कि शासन की सभी व्यवस्थाएँ एक अर्थकुलीन तंत्रीय हैं क्योंकि इसमें वास्तविक रूप से किसी के लिए समान रूप से निर्णय निर्माण में भाग लेना असंभव है? ये कथन किसका है? तो ये है आपके दोस्तों मॉरिस डुवर्जर का। प्रश्न नंबर 106 ब्रिटेन के संदर्भ में शब्दावली प्रधानमंत्री सरकार प्रधानमंत्री सरकार निम्नांकित में से किसने गढ़ा? तो ये रिचर्ड क्रॉसमैन ने गढ़ा। प्रश्न नंबर 107 निम्नांकित में से कौन से विद्वान अमेरिका में शक्ति पृथक्करण सिद्धांत के समर्थक रहे? तो Alexander Hamilton, John Jay, James Madison. Answer हो जाएगा ए बी सी, तीनों ही। ठीक है। प्रश्न नंबर 108 असममित संघवाद शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया है? असममित संघवाद चार्ल्स डी टार्लटन के द्वारा। ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 109, चेंटल मूफे और अर्नेस्टो लोकलाउ के अनुसार निम्नांकित में से किस लोकतंत्र का मुख्य काम यह है कि वह स्वतंत्रता और पूर्ण समानता के लक्ष्यों को हासिल करने के लिए हर तरह के दमन और अधीनता के खिलाफ संघर्ष करे? यह है आपका आमूलवादी लोकतंत्र, रेडिकल डेमोक्रेसी। 110, तानाशाही एक व्यक्ति की सरकार है जिसने मुख्य रूप से अपनी स्थिति विरासत द्वारा प्राप्त नहीं की है, अपितु बल या सहमति से और सामान्य रूप से दोनों के संयोजन से प्राप्त की है। ये कथन किसका है? ये है आपके हन्ना आरेंट का। 111, निम्नांकित में से कौन सा देश सरकार की संसदीय प्रणाली का उदाहरण नहीं है? संसदीय प्रणाली का उदाहरण यहाँ पे रसिया नहीं है, रूस नहीं है। 112, एकीकृत बनाम विभाजित सरकार की संकल्पना किस देश के साथ संबंधित है? तो यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। 113, निम्नांकित विचारकों में किसने राजनीतिक दल को मनुष्य के निकाय के रूप में वर्णित किया जो सभी कुछ विशेष सिद्धांतों पर सहमत है? तो ये यहाँ पर आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों एडमंड बर्क। प्रश्न नंबर 114, दबाव समूह के प्रभाव को निर्धारित करने में प्रमुख कारक कौन से हैं? दबाव समूह को निर्धारित करने में तो ये सारे ही कारक है, राजनीतिक संस्कृति भी, संस्थागत संरचना भी, दलीय प्रणाली की प्रकृति भी, लोकनीति की प्रकृति और शैली भी, मतलब ऑप्शन नंबर 1 2 3 4। ठीक है, प्रश्न नंबर 115 देखिए, निम्नांकित विचारकों में से किसने यह विचार दिया कि पश्चिमी विचार या तो प्लेटोवादी है या प्लेटो विरोधी? कार्ल पॉपर। निम्नांकित में से कौन राजनीतिक दलों को मुख्य रूप से हित के अभिकरण मानता है? हित के अभिकरण कौन मानता है? Charles Beard. प्रश्न सत्रह, एक सौ सत्रह, पार्टी सूची आनुपातिक प्रतिनिधित्व के स्थान या सीटें आवंटित करने के लिए एक उच्चतम औसत विधि को किस पद्धति के रूप में जाना जाता है? तो ये है आपका डू हॉन्ट पद्धति। 118, निम्नांकित विद्वानों में से किसने यह तर्क दिया कि लोक हित समूह में लोक हित के लिए शामिल होते हैं? लोक हित समूह में लोक हित के लिए शामिल होते हैं एम ऑलसेन, एम ऑलसेन। 119, लोक के लिए एक प्राकृतिक अधिकार के रूप में स्वतंत्रता है, सार्वभौमिक अधिकार। कैसा है लोक के लिए? सार्वभौमिक अधिकार। ठीक है, प्रश्न नंबर 120, निम्नांकित विचारकों में से किसने यह विचार दिया कि राज्य का हित एवं व्यक्ति का हित अविभाज्य है, ये अलग नहीं है? तो अरस्तु। 121, 121 देखेंगे, निम्नांकित में से कौन सा विचारक राजनीति व राज्य को आवश्यक सैनिक संदर्भ में समझता है तथा हमेशा इस बात पर जोर देता है कि अच्छे शस्त्र एवं एक अच्छा सैनिक संगठन राज्य के आधार है, उसे चलाने के लिए उतने ही जरूरी है जितने जरूरी अच्छे कानून होते हैं। तो ये कथन है दोस्तों आपका मैकियावेली का। प्रश्न नंबर 122 देखिए, निम्नांकित विचारकों में से किस विचारक ने हॉब्स को बुर्जुआ समाज, बुर्जुआ बाजार समाज के इतिहास के रूप में चित्रित करते हुए उसके प्राकृतिक व्यक्ति को उखड़ा हुआ मनुष्य बताया है? किसने बताया है? तो ये है सी बी मैकफरसन। प्रश्न नंबर 123, अरविंद का मानव संस्कृति और सभ्यताओं का विकास चक्रक्रम दर्शन पर प्रभाव था। इसमें आएगा आपका कार्ल लाम्प्रेक्ट। 124, कौटिल्य के अनुसार किसी राजा को चक्रवर्ती बनने के लिए किन गुणों की आवश्यकता होती है? तो सैनिक शक्ति भी, वित्तीय सावधानी भी, बुद्धिमत्ता भी, ए बी सी। 125, पॉवर्टी ऑफ इंडिया जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? तो भैया दादा भाई नौरोजी। 126, निम्नांकित में से किसने यह विचार व्यक्त किया कि एशिया में समाजवादी आंदोलन राष्ट्रवाद का शत्रु है? जवाहरलाल नेहरू। प्रश्न नंबर 127, भारत में निम्नांकित में से किसने प्रभुत्व जाति का विचार दिया था, प्रस्तुत किया था? तो एम एन श्रीनिवास। 128, निम्न निम्नांकित भारतीय विचारकों में से किसने रूसो की सामान्य इच्छा के उत्साह का समर्थन किया है? तो महात्मा गांधी। प्रश्न नंबर 129, when crime pays money and muscle in Indian politics नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है मिलन वैष्णव। मिलन वैष्णव। रजनी कोठारी की पुस्तक है पॉलिटिक्स इन इंडिया। निम्नांकित में से किस उपागम के आधार पर लिखी गई है? तो ये लिखी गई है संरचनात्मक प्रकार्यात्मक, ठीक है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम पर। 131, निम्नांकित विचारकों में से किसने ग्लोबलाइजेशन के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है? यह है रोलैंड रॉबर्टसन। प्रश्न नंबर 132, निम्नांकित विद्वानों में से किसने भारत के हस्तक्षेपवादी राज्य से नियामकीय राज्य में बदलाव का उल्लेख किया? किसने किया है? तो इसमें आपका आंसर है एल रुडोल्फ। 133, पूर्वोत्तर क्षेत्र पुनर्गठन अधिनियम 1971 के तहत निम्नांकित में से कौन सा राज्य स्थापित नहीं हुआ, नहीं बना? तो मिजोरम 1971 के तहत नहीं बना। 134, निम्नांकित में से किसे ब्रेटन वुड्स संस्था संस्थाएं कहा जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक को कहा जाता है। तो केवल एक व दो।
135 निम्नांकित में से किस देश में भारत ने संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में अपनी शांति सेना नहीं भेजी? किस देश में नहीं भेजी है भारत ने अपनी शांति सेना? काफ़ी अलग अलग प्रश्न इस प्रश्न पत्र में देखने को मिले हैं आपको। तो नाइजीरिया। 136 निम्नांकित में से किस समिति की अनुशंसा पर PIOP people of Indian origin card योजना लागू की गई? तो ये है एल एम सिंघवी समिति। प्रश्न नंबर 137 किस चीन किस वर्ष विश्व व्यापार संगठन का सदस्य बना? तो 2001 में। 138 निम्नांकित में से किसने सबसे पहले वाशिंगटन सहमति शब्दावली को प्रतिपादित किया था? तो जॉन विलियमसन। एक सौ उनचालीस बुडापेस्ट सम्मेलन संबंधित है किससे? साइबर क्राइम से। प्रश्न नंबर 140 देखिए, निम्नांकित में से कौन सा कौन से विद्वान व्यवहारवाद के समर्थक हैं या का समर्थक हैं? तो प्रश्न नंबर इसमें जो आंसर आएगा आपका ये आएगा हिंज युलाउ, केवल ए। प्रश्न नंबर 141 देखिए, निम्नांकित में से किसने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की स्थायी सीट के लिए अपनी उम्मीदवारी के संदर्भ में जी फोर भारत, ब्राजील, जर्मनी और जापान देशों के लिए अनुयायियों की तलाश में नेता वाक्यांश जो गढ़ा है वो किसने गढ़ा है? तो स्टीफेन सचरीम ने। Challenge and strategy rethinking India's foreign policy पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये आपके आएंगे यहाँ पर राजीव सीकरी। प्रश्न नंबर 143 निम्नांकित विदेश मंत्रियों में से किसने गुट निरपेक्ष शिखर सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का प्रतिनिधित्व किया? तो श्याम नंदन मिश्र ने। प्रश्न नंबर 144 उत्तर व्यवहारवाद के संदर्भ में डेविड ईस्टन की शब्दावली प्रासंगिकता का मूल मंत्र में शामिल किया गया है। ठीक है, मूल मंत्र में क्या शामिल किया गया है? तो इसमें ए बी सी, प्रासंगिकता को भी, कार्य को भी और सार्वतत्व को भी। 145 निम्नांकित में से कौन सा डेविड ईस्टन के सहयोगी निर्गत में सम्मिलित नहीं है? तो न्यायिक निर्णय ये सम्मिलित नहीं है। आमंड पावेल के अनुसार निम्नांकित में से कौन सी राजनीतिक व्यवस्था की क्षमता की श्रेणियां हैं? तो यहाँ पर आमंड पावेल के अनुसार ये है व्यवस्थाकारी, निकासीय, वितरणात्मक और उत्तराकारी।
एक सौ सैंतालीस, निम्नांकित में से किसने भारतीय संघ को परम उच्चता संघ पैरामाउंटेसी फेडरेशन कहा? तो ये कहा के संथानम, के संथानम। प्रश्न नंबर 148 देखिए, सैमुअल पी हंटिंगटन निम्नांकित में से किस देश के बारे में कहता है कि एक देश आधुनिक राजनीतिक संस्थाओं के साथ राजनीतिक रूप से विकसित हो सकता है, जबकि वह आधुनिकीकरण के मामले में अभी बहुत पिछड़ा हुआ है? सिंपल सा आंसर है भारत। निम्नांकित प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, आमन व बरवा ने किस देश की राजनीतिक संस्कृति को राजनीतिक निर्लिप्तता एवं प्रजा भाव संपन्न कहा है? तो ये है दोस्तों आपका जर्मनी। लास्ट प्रश्न है इस प्रश्न पत्र का, निम्नांकित में से किस समिति आयोग की सिफारिश के पर अंतर्जातीय परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी? दोस्तों ये है आपका सरकारिया आयोग, इसकी सिफारिश पर ही अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी। ठीक है, तो अब यहाँ पे कुछ मेरे समझ में जो प्रश्न आए डाउटफुल हैं, वो है एक तो question number seventy, question number seventy three इस प्रश्न पत्र में जो मैंने बताया आपको, और एक है आपका 95। ठीक है, ये थोड़े से यहाँ पे डाउटफुल क्वेश्चन है, इनका जब आंसर की आएगी तब पता लग जाएगा, या फिर जैसे ही सही मुझे सटीक कुछ प्रूफ मिला तो मैं आपको बता दूंगा। तो इस प्रकार मैंने 150 प्रश्न आपको यहाँ पे बता दिए, उनके आंसर्स बता दिए। फिर से आपसे मैं बता रहा हूँ कि अंतिम आंसर RPSC के द्वारा जो की जारी की जाएगी वो मान्य होंगे। ये जो आपके इस प्रश्न पत्र को देखकर ये निष्कर्ष निकाला जा सकता है, किसी भी एक पुस्तक में से ये प्रश्न नहीं पूछे गए, काफ़ी गूढ़ काफ़ी गहरे प्रश्न पूछे गए हैं। तो कट ऑफ बिल्कुल भी हाई नहीं जाने वाली, कितनी जाएगी इस पर मैं कभी चर्चा नहीं करता, लेकिन कट ऑफ हाई नहीं जाएगी क्योंकि इस पेपर का लेवल काफ़ी ऊपर था। इसलिए फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वालों गाइड्स पर डिपेंड मत रहो, जो मूल किताबें हैं आपको पुखराज जैन को पढ़ना पड़ेगा, ओपी गाबा को पढ़ना पड़ेगा, संविधान का बेयर एक्ट पढ़ना पड़ेगा, लक्ष्मीकांत का भी सहारा लेना पड़ेगा, आपको एनसाइक्लोपीडिया भी पढ़ना पड़ेगा पॉलिटिकल का। तो ऐसी बहुत सारी किताबें हैं, क्लासेस की किताबें भी पढ़नी पड़ेंगी। तो जो मूल जो किताबें हैं अपनी बेस जो बुक्स हैं अच्छी ऑथेंटिक, उनसे तैयारी करो, तब जाके आपको ऐसे प्रश्नों को हल मिलेगा या हल कर पाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो नोट में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में। कोई कमेंट कोई सुझाव हो तो कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.